दोस्तों, जो लोग अमीर हैं, जिनके पास करोड़ों अरबों रुपए है, क्या वो लोग पैसों के लिए काम करते हैं? नहीं, बल्कि पैसा उनके लिए काम करता है। और आप तब तक अमीर नहीं बन सकते जब तक आपका पैसा खुद आपके लिए काम करना शुरू न कर दे। ये थोड़ी कड़वी है, बट मेरे दोस्त यही हकीकत है। और इसके पीछे का रीजन है power of compounding. जो power of compounding के ताकत को पहचानता है और उसे अपने रियल लाइफ में इंप्लीमेंट करता है, उसी का पैसा उसके लिए काम करता है और बहुत जल्द अमीर बन जाता है। आखिर क्या है power of compounding और एक्चुअल में ये कैसे वर्क करता है, चलिए कुछ एग्जाम्पल्स और स्टोरी के साथ बिल्कुल आसान तरीका से सीखते हैं। दोस्तों, अगर आप केवल सौ रुपये मंथली थर्टी परसेंट के एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट पे तीस सालों तक इन्वेस्ट करते हैं तो तीस साल बाद आपके पास दो करोड़ संतानवे लाख अड़तीस हजार तीन सौ अंठावन रुपए होंगे। अब बहुत सारे दोस्त ये सोच रहे होंगे कि तीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट ये मुश्किल है, लेकिन आप अच्छे से स्टडी करके अच्छी जगह आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो इजीली आपको 15 से 20 परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट तो मिल ही जाता है। इवन किसी किसी केस में 25 से 30 परसेंट का भी रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाता है। चलिए अब हम इसी इन्वेस्टमेंट प्लान में rate of interest and time period को आधा कर देते हैं, तब हमारा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगा मात्र sixty seven thousand seven hundred and eighty six rupees. दोस्तों, यहाँ हमने सेम इन्वेस्टमेंट वैल्यू पे रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम पीरियड को आधा किया तो हमारा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट वैल्यू 438 गुना कम हो गया। इतना बड़ा गैप, इतना ज़्यादा डिफरेंस आखिर ये कैसे पॉसिबल हुआ, अभी आपको पता चलेगा। इस प्लान में हम लोगों ने rate of interest and time period को चेंज किया था। अब एक और प्लान लेते हैं और उसमें हम लोग इन्वेस्टमेंट वैल्यू को चेंज करते हैं। यहाँ मैंने same rate of interest and same time period पे अपने इन्वेस्टमेंट वैल्यू को सौ रुपये से इंक्रीज करके एक हज़ार कर दिया। अब हमारा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगा twenty nine crore seventy three lakhs eighty three thousand five hundred and eighty rupees. दोस्तों, यहाँ मैंने जब अपने इन्वेस्टमेंट वैल्यू को 10 गुना इंक्रीज किया तो हमारा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट वैल्यू भी 10 गुना इंक्रीज हो गया। और सेकंड एग्जाम्पल में जब हम लोगों ने rate of interest and time period को आधा किया था तो हमारा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट वैल्यू भी लगभग 438 गुना कम हो गया था। दोस्तों, ये जो इतने बड़े नंबर्स का चेंजेस देखने को मिल रहा है, इसका मेन रीजन है Compound Interest. कोई भी एक चीज चेंज करने पर इतना बड़ा जो फर्क आ रहा है, ये जो मैजिक है, इसे ही power of compounding कहते हैं। दोस्तों, power of compounding एक्चुअल में वर्क कैसे करता है, अभी हम इसे इसके बेसिक मैथमेटिक्स से सीखेंगे, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। दोस्तों, हम सब ने स्कूल में simple interest और Compound Interest को पढ़ा है, बट एक्चुअल में इसे कहाँ यूज करना है, कैसे यूज करना है, ये हमें नहीं सिखाया जाता है। ये सारी चीज़ें स्कूल तक ही रहती है। बट जो लोग Compound Interest के ताकत को पहचान जाते हैं और इसे अपने रियल लाइफ में इंप्लीमेंट करना शुरू कर देते हैं, वो इससे बहुत पैसा कमाते हैं।
दोस्तों, power of compounding हमारे लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट है आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दुनिया के महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन ने power of compounding को दुनिया का आठवां अजूबा कहा है। उन्होंने कहा है कि जो लोग power of compounding को समझते हैं वो लोग इससे पैसा कमाते हैं और जो लोग इसे नहीं समझते हैं वो लोग इसके लिए खर्च करते हैं। दोस्तों, अब आप ये तो समझ चुके होंगे कि power of compounding हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। चलिए अब जानते हैं कि simple interest और compound interest में डिफरेंस क्या है और ये काम कैसे करता है। दोस्तों, ये simple interest का फॉर्मूला है interest is equal to principal amount into rate of interest into number of period. ये बेसिकली इंटरेस्ट का फॉर्मूला है। जब आप कहीं पैसा इन्वेस्ट करेंगे और एक साल दो साल के बाद जब आप अपना अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो आप अपने प्रिंसिपल अमाउंट में अपने इंटरेस्ट को ऐड कर देंगे तो ये आपका अमाउंट कैलकुलेट हो जाएगा। चलिए अब हम simple interest को एक एग्जाम्पल से समझते हैं, फिर हम इसे compound interest से भी कंपेयर करेंगे। मान लीजिए कि आज आपने दस हज़ार रुपया इन्वेस्ट किया 25 सालों के लिए और वहां आपको 15% का एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। और जब आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट होगा और आप अपना इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो बेसिकली इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है principal amount into rate of interest into number of period. तो आप कैलकुलेट करेंगे टेन थाउजेंड इंटू फिफ्टीन परसेंट और आपका एक साल कंप्लीट हुआ है तो आपका नंबर ऑफ पीरियड हो जाएगा वन। फाइनली जो आपका इंटरेस्ट निकल कर आएगा वो होगा पंद्रह सौ रुपये, यानी एक साल के बाद आपको आपके दस हज़ार रुपये पे पंद्रह परसेंट का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला है वो हुआ पंद्रह सौ रुपये। अब आप एक साल के बाद अपने टोटल अमाउंट को कैलकुलेट करेंगे तो आप अपने प्रिंसिपल अमाउंट में अपने इंटरेस्ट को ऐड कर देंगे तो आपका टोटल अमाउंट कैलकुलेट हो जाएगा। तो एक साल के बाद आपका टोटल अमाउंट हो जाएगा ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये। नेक्स्ट ईयर आप अपना टोटल अमाउंट कैलकुलेट करेंगे थर्टीन थाउजेंड, अगेन आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिला है पंद्रह सौ रुपये। इसी तरह हर साल आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा यानी पंद्रह सौ रुपये, और हर साल ये आपके अमाउंट में जुड़ते चला जाएगा। फाइनली पच्चीस साल के बाद आपके पास forty seven thousand five hundred rupees होगा। अगेन यहाँ भी आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा, वो होगा पंद्रह सौ रुपये। ये हो गया आपका पच्चीस सालों तक simple interest का रिटर्न। चलिए अब सेम इन्वेस्टमेंट प्लान को हम compound interest से कंपेयर करते हैं। बेसिकली compound interest का फॉर्मूला होता है जब आपका एक साल कंप्लीट होगा और आप अपना फ्यूचर अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो उसका फॉर्मूला होता है principal amount into one plus rate of interest to the power n. ये बेसिकली compound interest का फॉर्मूला हो गया। और जब आपका एक साल कंप्लीट होगा और आप अपना फ्यूचर अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो ten thousand into one plus rate of interest और यहाँ एन का वैल्यू हो जाएगा वन, चूंकि अभी आपका एक साल कंप्लीट हुआ है। और जब आप अपना एक साल के बाद फ्यूचर अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो आपका हो जाएगा इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। यहाँ भी आपको पंद्रह परसेंट का ही इंटरेस्ट मिला है आपके इनिशियल अमाउंट टेन थाउजेंड पे। इसी तरह जब आप नेक्स्ट ईयर अपने अमाउंट को कैलकुलेट करेंगे तो आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा तेरह हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये। यहाँ भी आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला है। इसी तरह पाँच साल बाद जब आप अपना फ्यूचर अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो आपका अमाउंट होगा इक्कीस हज़ार इकहत्तर रुपये। फाइनली जब आपका 25 साल कंप्लीट होगा तो यहाँ नंबर ऑफ पीरियड हो जाएगा 25, और जब आप अपना फ्यूचर अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो आपका फ्यूचर अमाउंट होगा चार लाख पंद्रह हज़ार चार सौ इकतालीस रुपये। इतना बड़ा डिफरेंस। इसी अमाउंट को जब हमने simple interest से कैलकुलेट किया तो 47,500 हुआ, और जब हमने Compound Interest से कैलकुलेट किया तो यही इन्वेस्टमेंट प्लान चार लाख पंद्रह हज़ार चार सौ इकतालीस रुपये, लगभग आठ गुना ज़्यादा। आखिर इतना ज़्यादा डिफरेंस ये कैसे हुआ? दोस्तों अब यहाँ आपको थोड़ा सा ध्यान से समझने की ज़रूरत है। दोस्तों जब हमने सेम इन्वेस्टमेंट प्लान को simple interest से कैलकुलेट किया तो 25 सालों तक जो हमें इंटरेस्ट मिला है एवरी ईयर, वो इंटरेस्ट जो हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट अमाउंट है दस हज़ार रुपये, प्रत्येक ईयर इसी दस हज़ार रुपये पे हमें पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला है पंद्रह सौ रुपये। जैसे फर्स्ट ईयर जब हमने अपना इंटरेस्ट कैलकुलेट किया तो पंद्रह सौ हुआ, सेकेंड ईयर भी पंद्रह सौ, इसी तरह जब पच्चीस साल कंप्लीट हुआ तो वहाँ भी हमें पंद्रह सौ इंटरेस्ट मिला हमारे इनिशियल अमाउंट दस हज़ार रुपये पे। इसी तरह हर साल हमें पंद्रह परसेंट का जो इंटरेस्ट मिला है ये हमेशा हमारे इनिशियल अमाउंट पे ही मिला है। और जब फर्स्ट ईयर हमने अपना अमाउंट कैलकुलेट किया तो हमारा टोटल अमाउंट हो गया ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये। इसी तरह सेकेंड ईयर भी जब हमने अपना टोटल अमाउंट कैलकुलेट किया तो फर्स्ट ईयर जो हमारा टोटल अमाउंट था इसमें हमारा इंटरेस्ट ऐड हो गया और टोटल हो गया तेरह हज़ार रुपये। इसी तरह पच्चीस साल के बाद जब हमने अपना अमाउंट कैलकुलेट किया तो हमारा टोटल अमाउंट हुआ forty seven thousand five hundred rupees. यहाँ एक क्लियर हो गया कि जो हमें इंटरेस्ट मिला है simple interest में, ये इंटरेस्ट हमेशा जो हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट अमाउंट है दस हज़ार रुपये इसी पे मिला है। यानी कि जब आप simple interest से अपना अमाउंट कैलकुलेट करेंगे, चाहे आप दस साल के लिए इन्वेस्ट करिए, बीस साल के लिए या पचास साल के लिए, जब भी आप अपना इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो जो आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा, यानी फर्स्ट टाइम जो आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे उसी पे हर साल आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। ये है simple interest. चलिए अब हम इसे Compound Interest से कंपेयर करते हैं। इस इन्वेस्टमेंट प्लान का Compound Interest से फर्स्ट ईयर आप अपना अमाउंट कैलकुलेट करेंगे ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये। यहाँ जो आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला है ये आपके इनिशियल अमाउंट दस हज़ार रुपये पे मिला है। सेकेंड ईयर आप अपना अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तेरह हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये, बट यहाँ जो आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला है ये इनिशियल अमाउंट पे नहीं मिला है, बल्कि फर्स्ट ईयर जो हमारा टोटल अमाउंट कैलकुलेट हुआ है ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये, इस पे हमें पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला है। और सेकेंड ईयर हमारा टोटल अमाउंट कैलकुलेट हुआ है तेरह हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये, जबकि simple interest जब हमने कैलकुलेट किया था तो सेकेंड ईयर हमारा टोटल अमाउंट कैलकुलेट हुआ था तेरह हज़ार रुपये, और यहाँ जो हमें पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला था ये हमारे इनिशियल अमाउंट दस हज़ार रुपये पे मिला था। लेकिन Compound Interest में जिस साल आप अपना अमाउंट कैलकुलेट करेंगे, जस्ट उसके पिछले साल जो आपका टोटल अमाउंट कैलकुलेट हुआ होगा उस पर आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा।
जैसे Compound Interest में थर्ड ईयर हमारा टोटल अमाउंट कैलकुलेट हुआ है पंद्रह हज़ार छः सौ उनतालीस रुपये। यहाँ जो हमें पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला है, ये इंटरेस्ट सेकेंड ईयर जो अमाउंट कैलकुलेट हुआ था तेरह हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये, इस पे पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला है। इसी तरह पच्चीस साल तक आप अपना अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो उस साल के प्रीवियस ईयर के अमाउंट पर आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। फाइनली 25 साल बाद आपके पास चार लाख पंद्रह हज़ार चार सौ इकतालीस रुपये होंगे। अगेन यहाँ भी जो आपको इंटरेस्ट मिला है वो 25 साल के प्रीवियस ईयर यानी 24 साल पे जो अमाउंट कैलकुलेट हुआ था उस पे आपको 15% का इंटरेस्ट मिला है। अब यहाँ थोड़ा फर्क देख लेते हैं कि simple interest और Compound Interest में फ़र्क क्या हुआ। दोनों में फर्स्ट ईयर जो अमाउंट कैलकुलेट हुआ है वो सेम है, but second year simple interest में तेरह हज़ार रुपये कैलकुलेट हुआ है, जबकि Compound Interest में तेरह हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये कैलकुलेट हुआ है, चार सौ तिहत्तर रुपये अधिक। ये आपको अभी बहुत छोटा नंबर दिख रहा होगा, बट यही छोटा छोटा नंबर धीरे धीरे जुड़ करके कुछ सालों के बाद लाखों करोड़ों में बदल जाता है। जैसे फाइनली 25 साल के बाद जो हमारा अमाउंट कैलकुलेट हुआ है वो है चार लाख पंद्रह हज़ार चार सौ इकतालीस रुपये, जबकि simple interest में 25 साल बाद मात्र forty seven thousand five hundred rupees calculate हुआ है। इतना ज़्यादा डिफरेंस। दोस्तों अब आपके मन में एक क्वेश्चन आया होगा कि simple interest में जो हमारा इंटरेस्ट कैलकुलेट हुआ है वो हमेशा जो हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट अमाउंट है दस हज़ार रुपये इसी पे कैलकुलेट हुआ है, जबकि Compound Interest में जो हमारा इंटरेस्ट कैलकुलेट हुआ है पिछले साल के अमाउंट पे। आखिर ऐसा क्यों? और यही पॉइंट इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए कि आज आपने कहीं सौ रुपये इन्वेस्ट किया है, ये जस्ट एक छोटा सा एग्जाम्पल है, और वहाँ आपको दस परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है, तो एक साल बाद आपके पास कितना पैसा होगा? एक सौ दस रुपये। वहाँ आपको रिटर्न कितना मिला है? दस रुपये। अगर आप उस दस रुपये को विड्रॉ कर लेते हैं तो आपका केवल प्रिंसिपल अमाउंट बचेगा। सेकेंड ईयर भी आपको उस सौ रुपये पे दस परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, दस रुपये। अगेन आप उसे भी विड्रॉ कर लेते हैं। इसी तरह हर साल जो आपको इंटरेस्ट मिलता है उसे आप विड्रॉ कर लेते हैं, तो हमेशा आपका क्या बचा रहेगा? आपका प्रिंसिपल अमाउंट, आपका इनिशियल अमाउंट जिसे आपने इन्वेस्ट किया था मात्र सौ रुपया, और हमेशा जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा उसी सौ रुपये पे मिलेगा। तो इसे ही हम simple interest कहते हैं, because यहाँ जो आपको रिटर्न मिल रहा है वो हमेशा आपके इनिशियल अमाउंट पे ही मिल रहा है जिसे आपने शुरू में इन्वेस्ट किया था। यानी कि simple interest में हमेशा जो आपको इंटरेस्ट मिलता है वो आपके इनिशियल इन्वेस्टमेंट अमाउंट पे ही मिलता है। अब वापस से अपने एग्जाम्पल पे आते हैं। मान लीजिए कि फर्स्ट ईयर जो आपको 10% का इंटरेस्ट मिला है और आपका टोटल अमाउंट हुआ है एक सौ दस रुपये, और आपने उस दस रुपये को विड्रॉ नहीं किया, उसे री इन्वेस्ट कर दिया, तो सेकेंड ईयर जो आपको रिटर्न मिलेगा 10% वो आपके एक सौ दस रुपये पे मिलेगा। तो एक सौ दस रुपये का 10% ग्यारह रुपये होगा। तो सेकेंड ईयर में आप अपना अमाउंट कैलकुलेट करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज। यहाँ आपको इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट मिला है। इसी तरह हर साल आप अपने इंटरेस्ट को री इन्वेस्ट करते जाएंगे तो हर साल आपको इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट मिलेगा।
इसे ही Compound Interest कहते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज, यानी कि हर बार आपको आपके ब्याज पे भी ब्याज मिलेगा। simple interest में क्या था, हमेशा आपके इनिशियल इन्वेस्टमेंट अमाउंट पे ही इंटरेस्ट मिलता था, बिकॉज आप अपने इंटरेस्ट को हर बार विड्रॉ कर लेते थे। बट Compound Interest में आप अपने इंटरेस्ट को री इन्वेस्ट करते हैं तो हर साल आपके इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट मिलेगा। और इसी वजह से जो लोग पैसा इन्वेस्ट करते हैं और अपने इंटरेस्ट को विड्रॉ नहीं करते हैं, उसे री इन्वेस्ट करते हैं, तो कुछ ही सालों में उनका पैसा कई गुना ग्रो कर जाता है। और इसे ही power of compounding कहा जाता है। जो लोग power of compounding के ताकत को पहचानते हैं और उसे अपने रियल लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं, वो लोग सोते सोते पैसा कमाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अमीर लोग पैसों के लिए काम नहीं करते हैं, बल्कि पैसा उनके लिए काम करता है। दोस्तों, power of compounding का मैजिक तब देखने को मिलता है जब आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं। ये जो ग्राफ आप देख रहे हैं पिछला एग्जाम्पल का है, जहां हम लोगों ने दस हज़ार रुपये पच्चीस सालों के लिए इन्वेस्ट किया था, उसका एक compounding ग्राफ है। यहाँ आपको कुछ सालों तक ऐसा लगेगा कि बहुत कम रिटर्न मिला है, लेकिन एक समय ऐसा आया है जहाँ से बहुत तेज़ी से पैसा ग्रो होना शुरू हुआ है। और यहीं बहुत सारे लोग जो बेसब्र होते हैं, कुछ सालों तक जब उन्हें कुछ खास रिटर्न नहीं मिलता है तो वो लोग गिव अप कर देते हैं। बट जो लोग power of compounding को समझते हैं, लंबे समय तक पैसा इन्वेस्ट करते हैं, उनका पैसा बहुत तेज़ी से ग्रो होता है और वो बहुत जल्द अमीर बन जाते हैं। सो होप आप लोग अच्छे से समझ चुके होंगे कि power of compounding क्या है, ये काम कैसे करता है और ये कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अगर इसके अलावा भी आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep growing.